नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज का सेशन काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि भारत की तमाम उपलब्धियों में एक जो नई उपलब्धि शामिल हुई है उसके बारे में हम चर्चा करने के लिए आपके सामने उपस्थित हैं, जो कि है भारत का अपने देश के अंदर स्वदेश निर्मित एक GPS सिस्टम, या इसको GPS सिस्टम ना कहकर एक नेवीगेशन सिस्टम इसको बोला जाए। इसके बारे में जो है भारत ने ये पूरी तरह से अपने देश के अंदर डेवलप किया है और ये किस प्रकार से डेवलप किया है इसकी चर्चा करेंगे। साथ ही साथ चर्चा करेंगे कि भारत के अलावा कौन-कौन से देश ऐसे हैं जिनके पास ये नेवीगेशन सिस्टम पहले से ही मौजूद है, अपना खुद का बनाया हुआ, और भारत अब तक किस प्रकार के सिस्टम्स का प्रयोग करता था। इन सारे सवालों का जवाब जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और अगर चैनल पर नए हैं तो परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सब्सक्राइब का बटन दबाकर औपचारिकताएं पूरी कर दीजिए। चर्चा करते हैं नाविक के बारे में। नाविक से पहले एक टर्म हमें समझना होगा जो कि है IRNSS, जिसको कि Indian regional navigation satellite system, मतलब एक ऐसा सिस्टम जो कि सैटेलाइट के माध्यम से नेविगेशन के काम आता है। अब ये नेविगेशन क्या होता है इसकी भी हम चर्चा करेंगे। ये जो है हमारा एक रीजनल सिस्टम है, ये एक ग्लोबल सिस्टम नहीं है। ग्लोबल मतलब पूरी दुनिया में जिसका प्रसार होता है, रीजनल मतलब एक क्षेत्रीय प्रसार जिसका होता है। तो ये जो है हमने भारत के लिए, अपने देश के लिए ही ISRO के द्वारा डेवलप किया गया है। और इसका जो रीजनल नाम है, जो इसका ऑपरेशनल नाम है, इसी का IRNSS का जो नाम है उसको हमने नाविक नाम दिया है, जिसका नाविक की अगर फुल फॉर्म देखें तो होती है नेविगेट विद इंडियन कॉन्स्टिलेशंस। ये जो है नाविक की फुल फॉर्म होती है और इसको जो डेवलप किया गया है वो ISRO, यानी कि जो भारत का स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, Indian Space Research Organisation, इसका, इसके द्वारा इसको डेवलप किया गया है पूरी तरह से। और ये जो कार्य कब से कर रहा है, ऑपरेशनल कब से है ये, तो 2018 में हमने इसको पूरी तरह से डेवलप कर लिया था और तब से ही ये भारत के अंदर सेवाएं देता आ रहा है। लेकिन अभी तक जो इसकी सेवाएं थी वो सार्वजनिक नहीं थी, वो सिर्फ सरकार के द्वारा प्रयोग किया जाता था। जैसे कि हम अपने शिप को ट्रैक करने के लिए या फिर जो हमारे मछुआरे जो पानी के अंदर जाते हैं और दूसरे देशों की टेरिटरी के अंदर कभी-कभी घुस जाते हैं और वो पकड़े जाते हैं, जैसे पाकिस्तान या फिर श्रीलंका के बॉर्डर एरिया में चले जाते हैं, तो उन सबको दिशा निर्देश आदि देने के लिए इसका प्रयोग जो है अब तक किया जा रहा है। लेकिन अब जो है वर्तमान में हमें एक खबर सुनने को मिली कि भारत सरकार ने जो भारत के अंदर मोबाइल निर्माता कंपनी जितनी भी हैं, जैसे कि एप्पल, सैमसंग, शाओमी या जितनी भी आप कंपनी देखते हैं, जितनी भी मोबाइल निर्माता कंपनी भारत के अंदर हैं, उनसे कहा गया है कि वो जो अपने फ़ोन के अंदर जो GPS सिस्टम या नेविगेशन सिस्टम प्रयोग करेंगे वो GPS ना होकर वो इंडिया के द्वारा डेवलप किया गया नाविक सिस्टम जो है उसका प्रयोग इसके अंदर किया जाएगा, जितने भी स्मार्टफोन भारत के अंदर निर्मित होंगे। और 1 जनवरी 2023 जब होगा, 1 जनवरी 2023 से भारत के अंदर जितने भी स्मार्टफोन होंगे उन सब के अंदर भारत के द्वारा स्वदेश निर्मित जो एक GPS सिस्टम है, जिसको कि नाविक नाम से जाना जाता है, उसका प्रयोग किया जाएगा। इसीलिए ये खबर जो है काफ़ी महत्वपूर्ण फिलहाल के कंटेक्स्ट में बन जाती है। चर्चा करते हैं कि इस नाविक की आवश्यकता क्या हुई और उससे पहले जानते हैं कि ये नेविगेशन सिस्टम होता क्या है। नेविगेशन सिस्टम की अगर बात करें तो हम आजकल अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत इसका प्रयोग करते हैं। जैसे कि आपको यदि किसी शहर जाना है अपने घर से तो आप फ़ोन उठाकर और उसमें सर्च कर लेते हैं कि मुझे जो है इस शहर जाना है, और फ़ोन के द्वारा आपको उसकी पूरी लोकेशन, उसकी टाइमिंग, उसके कितने किलोमीटर आपसे दूर है वो शहर, उसका रास्ता क्या है, कितने रास्ते हैं, वो सारी की सारी जानकारी आपको प्रोवाइड करा दी जाती है। और साथ ही साथ अगर हम देखें कि यदि किसी शहर के अंदर या किसी गांव कस्बे के अंदर हम जाते हैं तो हम गूगल मैप का प्रयोग करते हैं और मैप के माध्यम से हम रास्ता खोज लेते हैं आसानी से, जो कि मैप के माध्यम से काफ़ी आसानी से रास्ता बता दिया जाता है और काफ़ी सटीक रास्ता बता दिया जाता है और हम उसका प्रयोग करते हैं। और अगर इसका उदाहरण देखें हम तो हम जैसे कभी-कभी रेस्टोरेंट आदि हमें सर्च करना होता है या फिर कोई ज़रूरी चीज़ हमें सर्च करनी होती है तो हम गूगल मैप के माध्यम से उसको सर्च कर लेते हैं। तो ये जितनी भी काम हो रहे हैं वो सारे के सारे नेविगेशन सिस्टम के द्वारा ही पॉसिबल हो पा रहे हैं, जब देश के अंदर नेविगेशन सिस्टम पहले से ही मौजूद है। अब एक सवाल मन में उठता है कि जब हमारे पास पहले से ही ये सारी सुविधाएं देश के अंदर चल रही हैं, फिर इसमें नया क्या किया गया है भारत के द्वारा? तो भारत के द्वारा जो नया किया गया है वो ये है कि जो हम अब तक प्रयोग कर रहे थे वो था अमेरिका का ग्लोबल पोजीशनिंग पोजीशनिंग सिस्टम, जिसको कि GPS के नाम से जाना जाता है, जो कि मोबाइल फ़ोन आदि सबके अंदर आता था और इसी का हम प्रयोग करते थे। और दुनिया के जो ज़्यादातर देश हैं उनके द्वारा जो है ये अमेरिका का GPS सिस्टम ही प्रयोग किया जाता है। जानेंगे इस सेशन में कि और कौन-कौन से ऐसे देश हैं जिनका स्वदेश निर्मित अपने खुद के द्वारा निर्मित ही GPS सिस्टम जिनका अपना है। तो ये GPS जो है ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम, ये एक ऐसा नेविगेशन सिस्टम है जो कि अमेरिका का है, अमेरिका द्वारा इसको कंट्रोल किया जाता है और अमेरिका द्वारा ही प्रयोग किया जाता है। अब फिर एक और मन में सवाल होता है कि अमेरिका ने जब पहले से ही ये विकसित कर रखा था और हम इसका प्रयोग कर रहे थे, फिर जो है ज़रूरत क्या हुई इसको विकसित करने की? तो इसकी कहानी थोड़ी सी इतिहास के पन्नों में छुपी हुई है। जब भारत पाकिस्तान के साथ कारगिल के युद्ध में शामिल हुआ था, कारगिल का युद्ध जो कि 1999 के अंदर भारत के द्वारा लड़ा गया, उसमें पोजीशन कुछ ऐसी बनी कि जो भारत के सैनिक थे वो कम ऊंचाई की पहाड़ियों पर थे और अब पाकिस्तान के जो सैनिक थे वो ऊंची पहाड़ियों पर चढ़कर बैठ गए थे और भारत के ऊपर काफ़ी नुकसान उसका हुआ। आर्टिलरी आदि वो बरसा रहे थे, बम गोले बारूद आदि। हालांकि भारत ने वो युद्ध अपना जीत लिया था, लेकिन उस समय भारत ने अमेरिका से मदद मांगी कि अमेरिका अपना GPS सिस्टम का प्रयोग करके यदि लोकेशन आदि ट्रैक करके बता सकता है कि कहाँ पर ये आतंकी छुपे हुए हैं या कहाँ पर ये पाकिस्तान के जो फौजी हैं वो छुपकर गोला बारूद आदि बरसा रहे हैं, तो उससे जो है भारत को काफ़ी युद्ध में बढ़त मिल सकती थी या फिर कहें कि काफ़ी मदद उससे मिल सकती थी। लेकिन अमेरिका के द्वारा पूरी तरह से उस मदद को ठुकरा दिया गया, हमारे प्रस्ताव को जो हमने बोला था, मांगा था, उसको नकार दिया गया और भारत की मदद करने के बजाय अमेरिका ने पाकिस्तान की मदद की। तो ऐसी स्थिति में भारत ने जो है फैसला किया कि वो अपने द्वारा ही स्वदेश के अंदर एक ऐसी सुविधा का निर्माण कर लेगा या डेवलप कर लेगा, जो कि भारत को आत्मनिर्भर बनाएगी और जो हमारी डिपेंडेंसी है दूसरे किसी देश के ऊपर वो उससे कम होगी। तो नाविक ऐसा ही सिस्टम है जो कि भारत को इस क्षेत्र के अंदर आत्मनिर्भर बना देगा पूरी तरह से और हमें जो है किसी भी देश के अब जो है डिपेंड होने की आवश्यकता नहीं रहेगी इसके बाद। तो नाविक की बात करें तो ये इंडियन कॉन्स्टिलेशन जो है, ये हमने जो कार्य इसका शुरू किया था वो 2006 में ये प्रस्तावित हुआ था, 2006 से ही हम प्रयास कर रहे हैं और इसका जो एक्सपेक्टेड था कि 2011 तक ये कंप्लीट हो पाए हो जाएगा, लेकिन जो है कुछ कारणों से ये जो है 2018 के अंदर कंप्लीट हो पाया। जैसे कि भारत के द्वारा जो सैटेलाइट छोड़ी गई थी उनमें से एक दो सैटेलाइट फेल हो गई थी और साथ ही साथ कुछ सैटेलाइट रिप्लेस करनी पड़ी, एक बार रॉकेट का फेलियर भी हुआ था। तो ये सारी की सारी चीज़ें देखने के बाद ये 2018 के अंदर हम कंप्लीट कर पाए थे और 18 के बाद से हम इसको प्रयोग कर रहे हैं। ये जो है इसके अंदर सात सैटेलाइट का प्रयोग किया जाता है और पूरी इंडिया को लेकर ये कवर करता है, पूरे इंडिया का एरिया। और साथ ही साथ इंडिया के बाहर अगर देखें तो 1500 किलोमीटर का बाहरी एरिया, भारत के क्षेत्र से 1500 किलोमीटर अगर हम बाहर देखें किसी अन्य देश में या पूरी हमारी जो नीचे इंडियन ओशन है उसमें अगर देखें हम तो 1500 किलोमीटर जो है इंडिया के बाहर भी इसकी कवरेज है। इसका यूज़ जो है फ़िलहाल लिमिटेड है। पब्लिक व्हीकल्स जो होते हैं जैसे कि बस और ट्रक आदि हैं जो कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए प्रयोग किए जाते हैं, उनके अंदर इसका प्रयोग हो रहा था और साथ ही साथ मछुआरों के सुरक्षा के लिए इसको प्रयोग होता था और जो कभी डिजास्टर आदि आते हैं इसका प्रयोग किया जाता था। लेकिन अब ये जो है रीजनल ना, ये हालांकि रीजनल सिस्टम ही है लेकिन इसका प्रयोग जो है बहुत व्यापक पैमाने पर अब किया जाएगा। आगे चर्चा करते हैं कि ये जो है ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम या फिर जो नेविगेशन सिस्टम जो है वो किस प्रकार से कार्य करता है। तो पृथ्वी के ऊपर से बहुत सारी सैटेलाइट्स आदि छोड़ी जाती हैं, रॉकेट के माध्यम से सैटेलाइट छोड़ी जाती हैं और वो सैटेलाइट जो हैं पूरे अर्थ के आसपास चक्कर लगाती हैं अर्थ के ऊपर और पूरा उन्हीं के उन्हीं के द्वारा उन्हीं से द्वारा भेजा हुआ जो डाटा होता है वो कलेक्ट करके पोजीशंस आदि का पता लगाया जाता है। तो भारत की अगर बात करें तो भारत ने जो है अपने खुद के रॉकेट के द्वारा सैटेलाइट भेजी थी। लगभग सात सैटेलाइट की हमने बात की थी जिसमें कि दो तरह के ऑर्बिट होते हैं पृथ्वी के ऊपर, एक होता है जियो स्टेशनरी ऑर्बिट और एक होता है जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट। ये जियो स्टेशनरी ऑर्बिट जो होता है, यहाँ पर जो सैटेलाइट रहती हैं वो जिस प्रकार से पृथ्वी अपना मूवमेंट करती है तो पृथ्वी के मूवमेंट के साथ साथ ये सैटेलाइट घूमती हैं और अगर पृथ्वी से इनको देखा जाए तो ऐसा लगता है जैसे कि ये एक जगह पर रुकी हुई हैं। हालांकि ये रुकी हुई नहीं होती हैं, पृथ्वी के साथ साथ ये भी गति करती हैं, मतलब एक ही पोजीशन पर ये बनी रहती हैं पृथ्वी के ऊपर। जैसे भारत के ऊपर ये कोई सैटेलाइट जो है जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में है या जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है तो ये जो है भारत के ऊपर पृथ्वी के साथ साथ घूमती रहेगी जैसे जैसे पृथ्वी घूमेगी। और दूसरी होती है जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट जो कि पृथ्वी ऊपर जाने के बाद गोल गोल चक्कर एक जगह पर लगाती है। इसको जो है जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट इसको बोला जाता है और जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट इसको बोला जाता है। तो जो हम देख पा रहे हैं यहाँ पर तीन हमारे पास जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स हैं और चार सैटेलाइट जो हैं वो जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट हैं जो कि मूव करेंगी और ये वाली जो है ये पृथ्वी के साथ मूव करेंगी। ये पृथ्वी के मूवमेंट के अलावा अपना भी एक मूवमेंट जो है चक्कर जो है लगाती रहेंगी एक ही जगह पर। तो इस प्रकार से ये सैटेलाइट भारत के द्वारा प्रयोग की गई हैं। कुछ इस प्रकार से सैटेलाइट जो है चक्कर लगाती हैं। यहाँ आप देख सकते हैं तस्वीरों के माध्यम से कि ये पृथ्वी यहाँ देख सकते हैं आप, पृथ्वी के पास जो है इस तरह से ये सैटेलाइट अलग अलग प्रकार से चक्कर लगाती हैं और इनके द्वारा जो है डाटा वगैरह भेजा जाता है। चर्चा करते हैं सैटेलाइट की कि कौन कौन सी सैटेलाइट्स भेजी गई थी। तो IRNSS इनका पूरा नाम है, जैसे जो कि हमने पहले ही चर्चा की थी, Indian regional navigation satellite system. I N I R N S S in one जो था इसका नाम दिया गया था और सबसे पहले वन ए सैटेलाइट भेजी गई, उसके बाद वन बी सैटेलाइट भेजी गई, वन सी भेजी गई, उसके बाद one D, one E, one F और वन जी और IRNSS one. अब इसमें जो है कुल सैटेलाइट हमें वर्तमान में जो प्रयोग में दिखाई देती हैं वो है सात, लेकिन कितनी मिशन हुए थे तो कुल जो है नौ मिशन भारत के द्वारा किए गए थे। नौ मिशन इसलिए किए गए थे कि एक मिशन फेल हुआ था और जिसमें जो IRNSS one A जो सैटेलाइट हम देख रहे हैं ये सैटेलाइट फेल हो गई थी और इसको जो है पूरी तरह से रिप्लेस किया गया था। तो आठ सैटेलाइट भेजी गई, नौ मिशन किए गए, जिसमें एक बार तो रॉकेट ही ऊपर नहीं पहुंच पाया, फेल हो गया था रॉकेट, और जो आठ मिशन किए गए उसमें से एक सैटेलाइट जो फेल हो गई थी उसको रिप्लेस कर दिया गया। तो आठ सैटेलाइट कुल भेजी गई, वर्तमान में सात जो है वो वर्किंग कंडीशन में है और नौ मिशन हुए थे इसको करने में। उम्मीद है साथियों यहाँ तक की जानकारी आपको पसंद आई हो। पृथ्वी से इसकी दूरी की अगर हम बात करें तो लगभग छत्तीस हज़ार किलोमीटर दूर ये जो है सैटेलाइट पृथ्वी पर हैं, जो दो तरह के ऑर्बिट होते हैं। एक जो है पृथ्वी के ऊपर जो है पोलर ऑर्बिट होता है, जो कि पृथ्वी के पास ही सैटेलाइट जो चक्कर लगाती हैं पोलर तरह से एक वो होता है, और दूसरा जो है छत्तीस हज़ार किलोमीटर पर पृथ्वी के दूर एक ऑर्बिट होता है जिसको कि जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट या फिर जियो स्टेशनरी ऑर्बिट जिसको बोला जाता है। तो यहाँ पर जो है सैटेलाइट के द्वारा सैटेलाइट भेजी गई हैं रॉकेट के द्वारा, जिनका एग्जैक्ट अगर हम फिगर की बात करें तो लगभग पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर, पैंतीस हज़ार सात सौ छियासी किलोमीटर जो है इसका एग्जैक्ट फिगर है और लगभग छत्तीस हज़ार। और इसकी अगर कॉस्ट की हम बात करें तो एक हज़ार चार सौ बीस करोड़ रुपए इस पूरे प्रोजेक्ट में भारत के द्वारा खर्च किया गया है, जो कि बाईस पॉइंट चार छः बिलियन रुपीस बनते हैं और दो सौ इक्यासी मिलियन यूएस डॉलर्स जो है इसके अंदर खर्च किए गए हैं। चर्चा करते हैं कि ये नेविगेशन सिस्टम के नाविक जो है इसके यूज़ क्या क्या होंगे। तो इसके यूज़ जो है लैंड, सी और एयर में जो है पूरी तरह से नेविगेशन हम कर सकते हैं अपने स्वदेश निर्मित सैटेलाइट से, किसी के ऊपर हमें डिपेंडेंसी नहीं होगी। डिजास्टर मैनेजमेंट में ये काम आएगा, यदि किसी प्रकार का कोई डिजास्टर होता है, अर्थक्वेक, सुनामी आदि आती है, तो डिजास्टर मैनेजमेंट में पूरी सटीकता से ये जो है पूरी लोकेशन आदि ट्रेस करने के काम काम में आएगा। व्हीकल ट्रैकिंग के ये काम में आएगा, जैसे कि भारत के अंदर जो तमाम गाड़ियाँ व्हीकल जो चलते हैं उनकी ट्रैकिंग की जा सकेगी इसकी मदद से। भारत के अंदर जो मैपिंग है वो की जा सकेगी, जैसे कि हम गूगल मैप्स आदि का प्रयोग हम करते हैं वर्तमान में GPS के थ्रू, वो सारे के सारे मैप आदि स्वदेश के अंदर ही निर्मित और स्वदेश के द्वारा ही बनाया हुआ है सिस्टम के द्वारा चलने लगेंगे।
और प्रिसाइज मैप कोऑर्डिनेट्स, ये सारे के सारे इसके यूजेज हैं। यूजेज ऑफ नाविक। नाविक के बाद अब चर्चा करते हैं कि कौन-कौन से ऐसे देश हैं जिनके पास अपने खुद के बनाए हुए GPS सिस्टम पहले से ही मौजूद हैं या नेवीगेशन सिस्टम पहले से ही मौजूद हैं। तो भारत के अलावा जो अन्य पाँच देश हैं जिनके पास अपने अपने नेवीगेशन सिस्टम है और कुल मिला के अब देश दुनिया के अंदर पूरी छः देश ऐसे हो गए हैं जिनके पास अपना नेवीगेशन सिस्टम है। सबसे पहले चर्चा करते हैं अमेरिका की। अमेरिका का जो सिस्टम है यहाँ हम देख रहे हैं जिसको GPS नाम से जाना जाता है, या फिर इसको अमेरिका का जो मेन नाम है इसका वो है Navstar, N A V S T A R, Navstar. Navstar का प्रयोग अमेरिका के द्वारा किया जाता है। हमने देखा यहाँ अमेरिका के बाद हम देख रहे हैं यूरोपियन यूनियन, ईयू हम देख रहे हैं, यूरोपियन यूनियन मतलब यूरोप के जो यूनियन है देशों का, उनके द्वारा गैलीलियो का प्रयोग किया जाता है। गैलीलियो के बाद चर्चा करें रसिया की, तो रसिया के जो है ग्लोनास नाम का इनका खुद का नेवीगेशन सिस्टम है जिसका प्रयोग रसिया करता है। बात करें जापान की, तो जापान का जो है क्यू जेड एस एस है, Q Z S S Japan. और चाइना जो है उसके पास भी अपना नेवीगेशन सिस्टम है जिसको कि बाइडू के नाम से जाना जाता है। और इंडिया का जो है IRNSS या फिर नाविक इसको बोला जा सकता है। जो हम जापान का जो नेवीगेशन सिस्टम यहाँ देख रहे हैं कि जापान के पास भी अपना है, तो जापान का जो नेवीगेशन सिस्टम है वो हो सकता है कभी आपको देखने को मिले कि ये इंडिजीनियस नहीं है। और इसका कारण ये है कि जो जापान का सिस्टम है वो पूरी तरह से अमेरिका के GPS पर बेस्ड है और अमेरिका के GPS की हेल्प जो है जापान के द्वारा इसको नेविगेट करने में ली जाती है। तो जब हो सकता है जापान आपको कहीं पर शामिल ना मिले इसी कारण। और बात करें हम यूरोपियन यूनियन के गैलीलियो की, तो अगर इतिहास में हम जाएं तो एक समय ऐसा हुआ करता था जब ये डेवलप किया जा रहा था यूरोपियन यूनियन के द्वारा, तो भारत इसी के अंदर शामिल होकर जो है इसी का प्रयोग करना चाहता था और भारत जो है इसी का एक सदस्य था कि भारत भी इसके साथ मिलकर जो है इसको गैलीलियो को डेवलप करेगा, डेवलपमेंट में सहायता करेगा और इसी का प्रयोग किया जाएगा। लेकिन फिर जो है एक समय पर आया कि गैलीलियो के अंदर यूरोपियन यूनियन द्वारा चाइना और पाकिस्तान आदि देशों को शामिल किया गया। पाकिस्तान तो नहीं, लेकिन चाइना को इसके अंदर शामिल किया गया था, जिससे कि भारत जो है बैकआउट कर गया था कि अब हमें जो है ये नहीं करना है, क्योंकि चाइना को ट्रेस करने के लिए तो हमें इसकी एक ज़रूरत थी जो कि युद्ध के समय में काम में आ सके। अब चर्चा करते हैं एक सवाल जो मन में उठता है कि ये GPS और नाविक जो है हमारा, उनके अंदर क्या किसी प्रकार से कोई कंपैरिजन हो सकता है? क्या ऐसा तो नहीं है कि हमारा जो नाविक है वो फेल हो जाए या GPS को ज़्यादा अच्छा सिस्टम है? तो चर्चा करते हैं इन दोनों के कंपैरिजन की। तो जो सैटेलाइट प्रयोग की जाती हैं अमेरिका द्वारा GPS के लिए, वो लगभग 55 सैटेलाइट अमेरिका द्वारा छोड़ी गई हैं जिससे कि GPS काम करता है। और भारत ने जो है सात सैटेलाइट जो है भारत के नाविक को चलाती हैं। अब यहाँ पर एक सवाल मन में आ जाता है कि GPS तो भाई काफ़ी अच्छा सिस्टम है, नाविक में तो कुल सात सैटेलाइट हैं। तो यहाँ एक बात और गौर करने वाली है कि जो पचपन सैटेलाइट है ना, ये पूरी दुनिया के अंदर घूमती हैं, पूरी दुनिया को ये प्रोवाइड कराती हैं। ये जो है एक ग्लोबल सिस्टम है भारत। और जो सात सैटेलाइट हैं वो सिर्फ एक देश जो है हमारा भारत, सिर्फ एक देश के लिए सारी की सारी सात सैटेलाइट वर्क करती हैं। और ये जो है एक सौ तिरानवे जो बाकी देश बचते हैं, एक सौ तिरानवे और एक सौ पचानवे जितने भी हैं, उनके लिए सिर्फ पचपन सैटेलाइट काम करती हैं। तो नाविक जो है इसमें कहीं ना कहीं बेहतर इस मामले में हमें दिखाई देता है। सैटेलाइट पोजीशन की अगर बात करें तो GPS जो है वो जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट पोजीशन का यूज़ करता है। मतलब इसकी जो सैटेलाइट है पूरे अर्थ के जो जियो सिंक्रोनस हमने ऑर्बिट देखा था अभी, तो वहाँ पर ये जो है चक्कर लगाती रहती हैं। और नाविक जो है हमने देखा था इसका कि ये जियो सिंक्रोनस मतलब चक्कर लगाने वाली और प्लस जियो स्टेशनरी दोनों तरह की सैटेलाइट का ही ये प्रयोग करता है। कुछ सैटेलाइट जो हैं भारत के ऊपर भारत के साथ साथ मूव करेंगी, जैसे जैसे पृथ्वी अपना मूवमेंट करेगी, और जियो सिंक्रोनस जो सैटेलाइट कुछ ऐसी होंगी जो कि भारत के ऊपर जो है थोड़ा थोड़ा चक्कर लगाती रहेंगी, जिससे कि ये जो है ज़्यादा सटीक कुछ ना कुछ हो जाएगा। बात करते हैं ऑर्बिट की, तो ये जो है लोअर ऑर्बिट में काम करता है GPS, और हमारा जो सिस्टम है वो हायर ऑर्बिट के अंदर काम करता है। फ्रीक्वेंसी की बात करें तो ये जो है सिंगल फ्रीक्वेंसी पे काम करता है और हमारा जो है डुअल फ्रीक्वेंसी पर। और रेंज की अगर बात करें तो ये जो है ग्लोबल सिस्टम है जो कि पूरी दुनिया का मैं कहीं भी किस पूरी दुनिया की कहीं भी लोकेशन में पूरी दुनिया के अंदर ये सर्विस प्रोवाइड करा सकता है और पूरी दुनिया के अंदर कहीं भी तस्वीर आदि खींच सकता है। भारत का जो नाविक है वो रीजनल है वर्तमान में, लेकिन हमारे जो प्लान हैं वो इसको डेवलप करने के हैं कि हम भी इसको एक समय पर आगे जाकर इसको ग्लोबल कर देंगे और पूरी दुनिया में इसकी सेवाएं हम प्रदान कर सकते हैं। तो ये जो है ग्लोबल है और ये जो है रीजनल है। उम्मीद है साथियों आज का सेशन पूरा का पूरा आपके समझ में आया हो। अगर आपको ये सेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, कमेंट करके हमें बताएं कि आपको कैसा लगा, और परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आज नए शामिल हुए हैं सब्सक्राइब चैनल को जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।